जी नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर Adhyayan Mantra के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम रोहित वैदवान। आज आपके लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है केंद्रीय विद्यालय के वो INTERVIEW वाले क्वेश्चंस जो टीचिंग रिलेटेड हैं सारे। मतलब आपसे कोई क्वेश्चन है, how you want to be a teacher, are you a flexible teacher, what is the major strength of you, what is the weakness of your teaching styles वगैरह वगैरह। We have more than 17 questions for today. इसके लिए जो मेरे क्वेश्चंस होंगे that will available in English and we will translate in also in English. मतलब आपको सारी चीजें इंग्लिश में ही मिलेंगी, लेकिन उसकी जो इंग्लिश है that is so easy, मतलब आपको ये लगेगा ही नहीं कि वो इंग्लिश में है, तो you can easily grab that questions in where in a simple way now. But in the another part of ये जो क्वेश्चंस होंगे ये उनके लिए हैं जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं। हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स मतलब जिनको लगता है कि उन्हें KVS का INTERVIEW इंग्लिश में देना चाहिए, लेकिन दिक्कतें कहाँ आ रही हैं कि वो शायद इंग्लिश में बना नहीं पा रहे, तो हम उनके लिए लेके आए हैं 17 क्वेश्चंस। इसी एक वीडियो के बाद आपको एक नया वीडियो भी मिलेगा जिसमें इंग्लिश में आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे और इंग्लिश कंप्लीटली इंग्लिश में होंगे, जो आपके लिए लेकर आएँगे दीपक सर। क्लियर है? उसके बाद आपका कुछ पीडी डेवलपमेंट से आज क्लासेस भी मिल पाएगा, तो बने रहिएगा Adhyayan Mantra के साथ। लेकिन शुरुआत करते हैं इन 17 क्वेश्चन के। चलिए आइएगा देखते हैं क्या है ये क्वेश्चन। आपकी स्क्रीन पे सामने आ रहे होंगे, देखिएगा आपको। तो सबसे पहले आपके सामने एक सवाल आया होगा जिसमें लिखा होगा क्या, पहले मैं आपको दिखाता हूं हमारे आज के 17 क्वेश्चंस हैं क्या। अगर आपको लगता है आपके लिए जरूरी है तो आप करिएगा, नहीं तो आप you can skip this video और अपना कोई दूसरा वीडियो जो भी आप देखना चाहें क्या है देख सकते हैं। तो अगर इसमें आप पहला सवाल लिखेंगे तो देखो आपके सामने क्या लिखा है, एक्सप्लेन योर टीचिंग फिलोसफी। जहां आप दूसरे सवाल के पास आते हैं वहीं पर आपको सवाल लिखेगा क्या, what personality trait to teacher need to have. इसका मतलब कि एक टीचर के अंदर क्या क्या पर्सनैलिटी वो चीज। तीसरा सवाल आता है आपके सामने third number, how will you prepare your classroom for your first day, कि आप अपने क्लासरूम को पहले दिन कैसे तैयार करेंगे, पहले दिन ही जिस दिन आप जाएँगे। फोर्थ नंबर का सवाल आपके सामने आता है how do you prepare your lesson plan and what you do include, मतलब आप अपना लेसन प्लान कैसे तैयार करेंगे और इसमें क्या क्या चीजें आप क्या करेंगे इंक्लूड करेंगे। नंबर फाइव जो आपके सामने सवाल क्वेश्चन है वो देखिएगा, how will you integrate the use of technology to in your classroom, मतलब भाई आईसीटी का जमाना है तो इसका मतलब पढ़ाने के दौरान कुछ टीचिंग एड्स है, कुछ चीजें वो आप लेके आएँगे तो आप उसे कैसे इंटीग्रेट करेंगे वो भी देखिएगा। नेक्स्ट जो सवाल आपका बनता है वो बनता है कि आपके साथ how do you handle classroom discipline, कि आप क्लास में डिसिप्लिन कैसे तैयार करेंगे, ये भी सवाल आपके साथ बनेगा। अब आता है आपका सवाल नंबर सेवन। जो सवाल नंबर सेवन है उसमें आपके सामने एक सवाल लिखा होगा क्या, if a student in your class has a serious behaviour problem how will you manage it, मतलब ये कि आपकी क्लास में कोई बच्चा ऐसा है जिसके साथ बिहेवियर मैनेजमेंट वाली मतलब शरारत करता है या कुछ करता है, तो आप उस बच्चे को कैसे मैनेज करेंगे। इसमें यह भी आ सकता है कि आपकी क्लास में There are some gifted student your class, तो how will you handle that, तो ये भी बन सकता है। इसके बाद हमारा जो नंबर 8 क्वेश्चन है वो क्या कहता है आपसे, what is your approach towards interaction with the parents, कि जब पेरेंट्स से आपकी मुलाकात होगी तो आप उनके साथ कैसे इंटरेक्ट करें। हो सकता पीटीए जब जाएँगे तो इससे रिलेटेड भी आपके सामने क्या होगा सवाल। नया जो सवाल है इस क्वेश्चन नंबर 9 वो आपसे पूछता है how would you deal with the angry parent. अब होता है कि कभी-कभी किसी स्कूल में भाई पेरेंट्स नाराज हो तो आप उनके साथ कैसे डील करेंगे। लेकिन साथ में आता है अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर 10, जो क्वेश्चन नंबर 10 आपसे बोलेगा वो आपसे क्या पूछना चाहता है, how do you evaluate student, कि आप बच्चों का, स्टूडेंट्स का मूल्यांकन कैसे करेंगे। तो नेक्स्ट इसके बाद जो आपके सामने क्वेश्चन आया होगा that is question number 11, how do you manage student who are under performing. तो ऐसा रहता है ना कि कुछ बच्चे आपकी क्लास में हैं जो अंडर परफॉर्मिंग कर रहे होंगे, जिनका परफॉर्मेंस बेहतर नहीं आ रहा होगा, तो आप उन लोगों के साथ कैसे मैनेज करेंगे। क्वेश्चन नंबर जो नेक्स्ट आता है दैट इज क्वेश्चन नंबर 12, उसमें जो आपसे पूछा गया सवाल वो क्या है, how can you make learning more fun for your student, मतलब ये कि आप अपने बच्चों के लिए अपनी क्लास को कैसे बहुत तरीके से फन रिलेटेड कर सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है आपके सामने सवाल नंबर देखिएगा 13, जिसमें आपके सामने सवाल है ये, what do you consider unique about your teaching, आप अपनी टीचिंग में कैसे कुछ यूनिक कंसीडर करेंगे। लास्ट बट नॉट मतलब 14, जो 14 क्वेश्चन है, are you are flexible as a teacher, are you flexible, तो ये सवाल तो बनता है। और एक सवाल इसके बाद आता है जो सबसे शुरुआत में और सबसे ज्यादा लोगों के सामने बना हुआ है, वो क्या है, वो ये है कि why did you choose a become a teacher, कि क्यों आपने टीचर बनना ही पसंद किया या चुना। उसके बाद 16 आता है, what are your strengths as a teacher, कि as a teacher, as a अध्यापक आपके क्या क्या, आ, मतलब अ, वो है स्ट्रेंथ है। और जो हमारे सामने हमारा क्वेश्चन नंबर जो लास्ट आता है that is question number 17, उस क्वेश्चन नंबर 17 में आपको एक सवाल मिलेगा क्या, इसके साथ एक बार ये आपको शायद स्क्रीन पे दिखाई नहीं दे रहा, मैं बोल दे रहा हूँ, तो 17 क्वेश्चन होगा ये क्या, व्हाट आर योर वीकनेस, की आपकी कमजोरियाँ क्या क्या हैं। तो ये हैं हमारे 17 सवाल जो आपको जवाब देंगे आपके 17। लेकिन इनकी सबसे बड़ी जो खास बात होगी इन सवालों के जवाब की, कि आपको किसमें मिलेंगे, आपको ये PRT लेवल पे सवाल का भी जवाब मिलेगा और किस पे मिलेगा, TGT और PGT लेवल पर। तो बने रहिएगा, ये वीडियो हो सकता है थोड़ा बड़ा हो जाएगा क्योंकि इसमें क्वेश्चंस हैं ज्यादा और आपको समझना भी थोड़ा सा क्या है ज्यादा। तो please try to understand in जो भी ये क्वेश्चंस हैं ना, इन क्वेश्चंस को आप अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने की कोशिश कीजिएगा। मैं बोल रहा हूं, समझा दे रहा हूं, तो देखिएगा क्लियर है तो इंग्लिश में आपके सामने अवेलेबल होंगे, I will translate in Hindi ताकि आपके लिए आसानी से बने रहे। चलिएगा तो पहले सवाल की तरफ आते हैं। पहला सवाल जो था हमारा ये एक बड़ा आसान सा सवाल, और ये ज्यादातर आपसे पूछा जाता है कि जो आपकी फिलोसफी है टीचिंग की, आप उसे बारे में क्या करिएगा एक्सप्लेन। तो अब टीचिंग की फिलोसफी है और आप उसे एक्सप्लेन करेंगे तो इसका मतलब उसके लिए नीचे आपको जो देखा होगा, देखिए ध्यान से क्या लिखा है, teaching philosophy is the gist of your perspective on education, it must reflect the essence of your teaching method, thought and idea.
हाँ, क्योंकि अगर आपकी फिलोसफी आप जो सामने वाले को जवाब देंगे इसका मतलब वो रिफ्लेक्ट भी होना चाहिए। जैसे बहुत सारे लोग कह देते हैं कि मेरी हॉबी ये है और उससे पूछा जाता है कि आपकी पूरा का पूरा दिनचर्या क्या है, मतलब डेली रूटीन क्या है, तो पता ही नहीं चलता बंदा क्या बोलता है, लेकिन उसकी हॉबी उसमें आई नहीं कि मैं उठा था, ये किया था वो, लेकिन उसने लिया। तो ये तो अब इस सवाल का जब जवाब आता है तो इस सवाल को हम जवाब लेके चलते हैं कितने लेवल पर दो। अगर ये सवाल आता है किसके लिए, प्राइमरी स्कूल मतलब पीआरटी टीचर के लिए, तो वो सवाल का जवाब देगा कुछ इस तरह। बिल्कुल बहुत ही इजी इंग्लिश है, प्लीज बड़ा आराम से पढ़िएगा और आराम से देखिएगा क्या लिखा है। I believe that every child is a unique and, and a classroom should be an environment which enable each student to understand their strength and reach their highest potential. By providing student with a safe environment in which they are free to express themselves, we give them a key to unlock their true potential. My teaching philosophy is to include much method and technique in our curriculum that help student to express themselves and find their true calling. मतलब ये कि मेरा विश्वास है कि प्रत्येक बच्चा क्या है, यूनिक है, और उसके लिए जो क्लासरूम शुड एक ऐसा एनवायरनमेंट होना चाहिए जिसमें बच्चा सारी बातों को क्या समझ सके, अपनी स्ट्रेंथ जो अपनी ताकत है उसको पहुँचे और अपने ना हाईएस्ट पोटेंशियल जो उसकी क्षमताएँ उस तक मैं पहुँचा पाऊँ। और by providing student with safe environment, और एक ऐसा एनवायरनमेंट पे बच्चे को दूँ जिसमें वो सेफ फील करे, सेफ फील करे और उसके बाद वो अपनी फीलिंग्स को क्या करे, एक्सप्रेस। मतलब ये कि मेरा बच्चा कभी भी मेरी क्लास में आके डरा हुआ ना हो, वो इजिली उस चीज को क्या है कर पाए। My teaching philosophy is to include such method. इसका मतलब मैं पढ़ाने के दौरान उसमें कुछ ना कुछ क्या लेके आता हूँ, कुछ मेथड लेके आता हूँ, और जो मेरे करिकुलम, मेरे कार्यक्रम के जो मेरा पाठ्य चर्चा है उसको भी क्या कर सकेगा, एक्सप्रेस करेगा उस उसके साथ, और बच्चा अच्छे से जान पाएगा। इसका मतलब एक छोटे पीआरटी लेवल का सवाल था और पीआरटी लेवल के हिसाब से इसका क्या था जवाब। But in the same case अगर ये सवाल आपसे सेम पूछा जाता है यही वाला एक्सप्लेन योर टीचिंग फिलोसफी, तो आपका जो जवाब है दूसरे लेवल पे जाके जो जाता है वो किसके लिए चला जाता है, टीजीटी और किसके लिए, PGT के लिए। तो देखिएगा जो सामने लिखा है बड़े ध्यान से पढ़िएगा। एक classroom is a complex social environment and student must be treated as complex and intelligent individuals. I think that the purpose of teaching is to provide student with a framework with, with which they can test the limit of their intellectual process. I will include method like debating, activity based project, problem solving games, etc in the curriculum through which student can explore their intellect. मतलब ये कि जब आप ये सवाल देते हैं किसके लिए, टीजीटी और PGT के लिए, तो इसका मतलब बच्चे का एक सोशल एनवायरनमेंट बन जाता है उसके दोस्तों के साथ, और टीचर और दोस्त का एक टीचर और स्टूडेंट का एक दोस्ती वाला रिलेशन हो जाता है फ्रेंडली एनवायरनमेंट के साथ। तो यही कि आपका कॉम्प्लेक्स हो जाता है क्योंकि इंडिविजुअल डिफरेंसेस आ जाते हैं और बच्चा अलग-अलग तरीके से समझना शुरू कर देता है। तो आप उस कॉम्प्लेक्स को बड़े ट्रीट करेंगे किससे, इंटेलिजेंट इंडिविजुअल, मतलब अलग-अलग तरीके से बुद्धिमत्ता के साथ। और आप ये थिंक पर्पज का, ये आपका जो पर्पज है टीचिंग का प्रोवाइड करेंगे ज्यादा से ज्यादा अच्छा मतलब इंटेलेक्चुअल तरीके स्किल्स अवेलेबल कराएँगे। प्रोज का मतलब स्किल्स होता है।
I will include method और उसके साथ साथ मैं मेथड ले सकता हूँ कि बच्चों के साथ डिबेट, डिबेट से भी ज़्यादा बेहतर आई विल डिस्कस दे रहे कि आप डिस्कशन कर सकते हैं, तो आप वहाँ डिबेट भी कर सकते हैं और डिस्कशन भी कर सकते हैं। और उसके साथ साथ जो बच्चों को आएगी तो उससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम सॉल्विंग गेम्स ला सकते हैं और करिकुलम को और अच्छे से ज़्यादा क्या कर सकते हैं, एक्सप्लोर। तो ये था हमारा पहले सवाल का जवाब। अब सवाल का जो जवाब बनेगा वो है सवाल नंबर 2। अब क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो 2 आपके सामने आता है तो क्वेश्चन नंबर 2 में अगर आप बच्चे जी देखेंगे तो आपको जो सवाल सामने लिखा है क्या है, what personality trait to teachers need to have. ये बड़ा एक कॉमन सा सवाल है कि क्या पर्सनैलिटी होनी चाहिए टीचर को रखना चाहिए। अब कुछ लोग होते हैं जो ओवर हो जाते हैं, मतलब आप लोग किसी भी चीज को देख कुछ गुस्सा ज्यादा करते हैं कुछ, लेकिन पर्सनैलिटी पे जो पूछ रहे हैं क्या, तो कॉमन सा सवाल है जो पूछा जाएगा टीचिंग INTERVIEW में। तो इसके कुछ कपल एग्जाम्पल जो हम नीचे दे रहे हैं वो देखिएगा क्या है। तो वही बात, पहला जो जवाब होगा वो किसके लिए जवाब बनेगा, वो जवाब बनेगा हमारा किसके लिए, पीआरटी के लिए। चलिएगा देखिएगा पीआरटी के लिए कि अगर आप इसका जवाब देते हैं तो क्या है, इसका जवाब देते टाइम ये कि in my view it is important for teacher to be patient and flexible to manage the unique need of different students and discipline is just as important for maintaining order in the class. इसका मतलब सभी कि भाई क्लास में डिसिप्लिन और वो सारी चीज क्या करके रखेगा, maintain. And the most important thing however is to have a good perception. If learning issues of children are identified at an early stage they can be corrected before they become so. हाँ, इसका मतलब अगर आपने पहले ही समझ लिया कि कुछ दिक्कतें आई हैं तो उसे आप टाइम से क्या कर सकते हैं, सोल्व भी कर सकते हैं। But for that to happen teachers must have knowledge about learning disabilities and a good perception to identify them. क्योंकि कई कई बच्चे भाई किसी क्लास में अलग अलग डिसेबिलिटीज में तो हो सकता है कि इस तरह बच्चों इंडिविजुअल डिफरेंसेस तो नहीं है, लेकिन टीचर जल्दी से जल्दी उस चीज को क्या करेगा, समझेगा और समझने के बाद अपने परसेप्शन अपनी नॉलेज के साथ साथ उसे क्या करे, आइडेंटिफाई करके बच्चों के सामने रख देगा। अगर सवाल यही सेम आता है what personality trait teachers need to have, तो सवाल TGT PGT के लिए जो बन जाता है वो क्या है देखिएगा। First and foremost teacher must have superior knowledge on their subject. हाँ, क्योंकि आप जा रहे हैं अपने उस सब्जेक्ट पर जिसमें आपने TGT और PGT में तो सब्जेक्ट से ज्यादा रिलेटेड सवाल होते हैं, तो इसका मतलब आपको जो होनी चाहिए आपके सब्जेक्ट की क्या होनी चाहिए, अच्छे से नॉलेज होनी चाहिए। A teacher whose understanding of a subject is half is an excusable, मतलब ये कि आपके जो सब्जेक्ट की नॉलेज है वो आपके अगर आधी है तो वो भी क्या है, गलत है। Apart from that a teacher must also possess qualities like flexibility, patience and discipline which help them in managing the complexities of a classroom environment. हाँ, कि इसके अलावा भी टीचर के अंदर जो फ्लेक्सिबिलिटी, मतलब ये नहीं कि आपसे किसी ने पूछा, फ्लेक्सिबल होना इज लाइक कि आप ना हर बच्चे के साथ मिलें और हर बच्चे के साथ, और धैर्य मतलब गुस्सा ना आए। जैसे आजकल कुछ लोग क्या होते हैं कि अभी कुछ मैसेज हम वीडियो डालेंगे और वीडियो के नीचे कमेंट में आ जाएंगे, तो वो टीचर बनने उस लेवल में जाके ना प्लीज देखिएगा, आप कुछ बोलेंगे भी तो आपका ही मन खराब होगा, वो चीजों को आपको आगे बढ़ाता रहेगा। तो बी फ्लेक्सिबल, पेशेंस और डिसिप्लिन आपके साथ होना चाहिए। तो ये वाला सवाल किसके लिए गया था? टीजीटी एंड PGT के लिए। तो बस एक बार याद रखिएगा, इसका नाम मैं आपको कोई पीडीएफ नहीं अवेलेबल कराऊंगा, उसका एक रीजन है, क्योंकि अगर मैंने पीडीएफ दिया तो आप निकालेंगे और आप क्वेश्चंस को ना रट जाएंगे। प्लीज जब आप इनके क्वेश्चंस को सामने होंगे तो एक बार इनको देखिएगा, पढ़िएगा और उसके बाद रिकॉल करते रहिएगा, क्योंकि सुनने से ना आप ज्यादा जल्दी उस चीज को समझ पाते हैं। क्लियर है? चलिए इसके बाद आता है हमारा क्वेश्चन के बाद जो सवाल नंबर आता है वो हमारा क्या आता है? तीन। तो सवाल नंबर तीन में एक सवाल देखिएगा आपके सामने आया है कि how will you prepare your classroom for your first day. अब आप जब केवीएस में सिलेक्ट हो जाओगे तो सवाल वाला आपसे पूछेगा कि भाई जिस दिन आप पहले दिन सेलेक्ट होके जाएंगे तो उसका मतलब उसमें आपका जो पहला दिन है आप उसे कैसे तैयार करके जाएंगे। अब वो तैयार कैसे करके जाना है तो वो भी देख लेते हैं। आप तैयार करके जाएंगे तो इसमें the purpose of this question is to test your classroom management capabilities and to see if you are enthusiastic and passionate about teaching, you can use your creativity and or experience to answer this question. बिल्कुल, क्योंकि ये सवाल ऐसा है जिस दिन आप जाएंगे तो देखेंगे कि आप अपनी क्लास को कैसे मैनेज करते हैं। तो इसको मैनेज करने के तरीके में फिर ये सवाल दो लेवल पे चला जाता है। किस किस पे जाता है? PRT पे, TGT पे और किस पे? PGT पे। तो देख लेते हैं दोनों का जवाब क्या बनता है हमारी तरफ से। जी, दोनों का जब सवाल का जवाब बनता है तो वो बनेगा, देखिएगा कैसे, ये है प्राइमरी के लिए। I think that a classroom is a perfect canvas for me to share my teaching philosophy. I will create a welcoming and enabling environment in my classroom by putting up a large welcome poster. I will also put quiz posters and other visual aid to engage the curiosity among the young students. Apart from that, there will also be a long list of rules so that discipline is maintained in the classroom. इसका मतलब ये कि जब आप क्लास के लिए जा रहे हैं और उसके टाइम पहले दिन, तो आप क्या करेंगे? भाई मेरे लिए तो मेरी एक अलग कैनवास पूरा का पूरा बोर्ड इस तरह वही है कि मेरा इस पर सब कुछ बताना है, तो मैं अपने बच्चों को वेलकमिंग अच्छे से करने का उसे एक ऐसा एनवायरनमेंट देने वाला हूं जिसमें बच्चा खुशी रहे। उसके बाद में थोड़े क्विज पोस्टर, मतलब ये कि जिस दिन मैं पहले दिन जा रहा हूं तो शायद मैं पढ़ाने से ज़्यादा मैं बच्चों को ना अपनी किसी एक्टिविटी में क्या कर लेता हूँ, एंगेज कर लेता हूँ, और उससे मेरे बच्चे मेरे को जानने शुरू कर देते हैं, ताकि एक एनवायरनमेंट इंटेलेक्चुअल तो बने ही बने, लेकिन एक इंटरेक्टिव अप्रोच के साथ बने, और इससे मेरी क्लास का डिसिप्लिन भी क्या रहे, बना रहे। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ते हैं इसी सवाल के जवाब के साथ। अगर ये सवाल आ जाता है किसके लिए, टीजीटी और PGT के लिए, तो टीजीटी PGT पे जब सवाल का जवाब जाता है तो वो कहता है to begin with I will task I will talk to the senior teachers of the school and try to understand the level of understanding of student and also what motivate them in the classroom. I will have a small introductory session in which I will hand out.
My content details to the student. I will also prepare copies of the syllabus and discuss the same in the classroom so that student get an overview on their curriculum and clear their doubt about the same. ये कि जब मैं TGT PG level पे बात करता हूँ और जैसे ही मैं अपनी क्लास शुरू करता हूँ तो मैं बच्चों से क्या करने वाला हूँ, मतलब दूसरे जो टीचर्स हैं सीनियर टीचर उनसे क्या कर लेते हैं बात और कोशिश करूँगा, क्योंकि देखिएगा KVS is a pan India job और पैन इंडिया जॉब का मतलब ये कि वहाँ पे अलग अलग डाइवर्स डाइवर्स उससे एरिया से बच्चे आते हैं, तो आपको हो सकता है लैंग्वेज में इशू हो क्या, तो आप दूसरे सीनियर टीचर्स के साथ बात कर सकते हैं। तो यही कहता है कि I will talk to the senior teachers of the school and try to understand the level of understanding of, कि मैं उन बच्चों के अंडरस्टैंडिंग लेवल को जान के उन टीचर्स की मदद लेकर और उनसे मोटिवेट होकर मोटिवेट देम। अब in classroom I will have a small, आप अपने साथ अपना कोई सेशन जो करने चाह रहे हैं उससे रिलेटेड कुछ लेके जा सकते हैं, हैंड आउट, उसमें कुछ डिटेल्स ले लेते हैं बच्चों के लिए, उसके साथ साथ कुछ कॉपी रख लेंगे सिलेबस का और डिस्कस करेंगे बच्चों के साथ और एक ओवरव्यू देंगे उसका पाठ्यक्रम का, उन बच्चों के सारे के सारे डाउट भी क्या है दूर करेंगे। नया सवाल जो आता है देख लेते हैं, इसके बाद जो नया सवाल आता है वो सवाल आपके सामने क्या है। तो आपके सामने हमारा आज का है क्वेश्चन नंबर फोर जो आपके सामने होगा क्या, how do you prepare your lesson plan and what do you include. इसका मतलब ये कि आप अपना लेसन प्लान बनाएँगे कैसे और उसमें क्या-क्या चीजें आप क्या करेंगे शामिल। तो शामिल से पहले नीचे देखिए, different teacher are different method of teaching and their lesson planning process may vary accordingly, however you can use the following example for a from. मतलब ये कि भाई सब डिफरेंट टीचर हैं तो अपने पढ़ाने का सब लोग डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल रखते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेथड है, कोई इंडक्टिव लगाता है, कोई डिडक्टिव, कोई कोरिलेशन, जो भी जरूरी मेथड है उसे लगाता है। लेकिन फिर भी इन सवालों के जवाब दो लेवल पे हमारी तरफ से कैसे बनते हैं तो वो देख लीजिएगा आप। जी, इन सवाल में जो पहला सवाल है उसका आंसर आपके सामने, answer for the primary class. Primary के लिए देखिए थोड़ा सा है, आप इसका पहला पैराग्राफ भी करेंगे ओके, पर थोड़ा दूसरा बड़ा सा सवाल है, लेकिन कैसे समझेंगे देखिएगा। Some factor that I consider for lesson planning are requirement of the standardized curriculum, level of understanding among student and individual need of a student. On the basis of these factor I then select the appropriate method of activities for imparting lesson. Some component that must be include in every lesson plan are. मतलब देखिएगा, नॉर्मली जब आप लेसन प्लान बनाते हैं ना, तो आप लेसन प्लान बनाते हैं, आप अपना डेट लिखेंगे, टॉपिक का नाम लिखेंगे, अगर टॉपिक के साथ सब टॉपिक है वो स्टूडेंट लिखेंगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट लिखेंगे, उसके बाद आप क्या करेंगे कि आपके ऑब्जेक्टिव्स होंगे, सारी चीजें लिखेंगे। लेकिन हमें यही वाली बात आपके सामने रखी कि जो फैक्टर है उसको आप देखेंगे, स्टैंडर्डाइज करिकुलम के हिसाब से आप बनाएँगे इंडिविजुअल स्टूडेंट और उनको उसको देखते हुए। और इसके लिए फिर भी आपके सामने एक कुछ लेसन प्लान का क्रोनोलॉजी होगी। A lesson that logically arrange is easier for student to understand and retain. हाँ, ताकि आप एक ऐसा लेसन प्लान बनाइएगा जो क्या हो, ईजी हो और बच्चे को क्या हो जाए, जल्दी से क्या आ जाए, समझ में आ जाए। और सबसे बड़ी जरूरी बात आपका प्रेजेंटेशन। तो प्रेजेंटेशन के लिए आपको ध्यान रखिए, the use of visual aid help to keep student engage in the lesson and also develop their interest in the subject. क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि आपने लेसन प्लान बना तो लिया, लेकिन अगर लेसन प्लान बनाने के बाद आप उसे समझा ही नहीं पाए तो इसका मतलब ये तो एक इशू है। तो इसका मतलब सबसे मेजर कि लेसन प्लान बनाने के बाद आपका रिप्रेजेंटेशन भी क्या होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। उसके बाद एक नई लाइन जो लास्ट में आपके सामने है, meeting unique needs, a lesson plan must include multiple methods of teaching so that the unique need of different student are meet. क्योंकि हमने बताया कि बच्चे डिफरेंट डिफरेंट एरिया से हैं, डाइवर्स क्लासरूम है, तो इसका मतलब आप जो टीचिंग एड्स या मेथड्स यूज करेंगे वो भी बड़े क्या होंगे, जरूरी। तो कोशिश करिएगा उसमें अलग-अलग तरीके के मेथड आप अपने सामने लेके आइएगा ताकि बच्चा आपसे जल्दी से जल्दी क्या है समझ पाए। तो ये जो था इसका क्या है, ये प्राइमरी टीचर के लिए। अच्छा, जब मैं सामने से चला जाता हूँ तो you can do one thing कि इजिली रहेगा, you can take screenshot for these. अगर आपको पीडीएफ टाइप पढ़ना है तो तब भी आपके काम आ सकता है, ठीक है। चलेगा। तो इसके बाद आ जाते हैं हमारे लिए जो क्वेश्चन नंबर क्या आ जाए, इसी का सवाल जब आप पूछते हैं किसके लिए, टीजीटी और PGT के लिए, तो टीजीटी और PGT के लिए भी आपके सामने लिखा है there are many elements that make an effective lesson plan. However, it is crucial that a teacher has a, uh, vision and clarity about what is to be achieved. To prepare a good lesson plan, a teacher must have a comprehensive understanding of the student need and must include all method and teaching that are necessary for meeting the requirement. Apart from that, a time-bound <coughs> implementation plan and clarity of objective is also equally important. हाँ, क्योंकि TGT PGT के जाते हैं तो टॉपिक हो जाते हैं थोड़े बड़े। अब जब टॉपिक बड़े हो जाएँगे तो इसका मतलब आपको इफेक्टिव लेसन प्लान बनाना पड़ेगा, उसमें आपको टाइम मैनेजमेंट भी देखना पड़ेगा और उसके साथ आप ऐसा लेसन प्लान प्रिपेयर करिएगा जो कॉम्प्रिहेंसिव हो, जो इसका मतलब बच्चे को समझ भी दे। और इस कॉम्प्रिहेंसिव लाइक जब आप ना स्कॉलिस्टिक हो, स्कॉलिस्टिक मतलब आपके रियल लाइफ से एग्जाम्पल भी जुड़े हो और अंडरस्टैंडिंग बच्चे की समझ पड़े, उसकी नीड के हिसाब से आप सारे मेथड को क्या करें, जोड़ें। और उस टेक्निक के साथ साथ ये याद रखिएगा कि आपके पास पढ़ाने के लिए एक टाइम बाउंडेशन है, तो उसी टाइम बाउंडेशन में आपको अपना चैप्टर भी और वो लेसन प्लान भी क्या करना है, फिनिश। तो याद रखिए वो इसके लिए मतलब आपका टाइम मैनेजमेंट भी मेरे लिए क्या रहेगा, इक्वली इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं जो है आपका आज का सवाल नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव जो जाता है ये कहता है आपसे how will you integrate the use of technology in your classroom. देखिएगा आपसे यही पूछ रहा है कि आप टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट, अब कुछ लोग हो सकता है जैसे मैं आज आपको पढ़ा रहा हूं तो आपके सामने स्क्रीन पे जो क्वेश्चन आ रहे हैं बड़े, लेकिन शायद सारी की सारी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती, लेकिन बच्चा देर आराम से देख पाए तो आप कैसे इंटीग्रेट करेंगे टेक्नोलॉजी को, यही। तो नीचे देखिए you can answer this question either the narrating the popular and latest technology in education और by sharing a real life situation where you successfully need technology in the classroom. मतलब कि आप जब अपनी क्लास में टेक्नोलॉजी की बात करें कैसे, तो हो सकता है आप जब क्लास में जा रहे हैं तो अब देखिए नॉर्मली तो आप टीचिंग एड्स ले रहे हैं, लेकिन कोई होता है कि लैपटॉप से ले जाके कुछ पढ़ा सकता है, या आजकल छोटे-छोटे स्क्रीन के कुछ आने लगे उनसे लिखाने, मतलब प्रोजेक्टर टाइप आते हैं उनसे। तो ये आपको देखना पड़ेगा आप टेक्नोलॉजी को कैसे बच्चों के साथ यूज़ कराएँगे, क्योंकि आगे का जो एनवायरनमेंट है, आगे की जो पढ़ाई है वो टेक्नोलॉजी बेस्ड होने वाले, क्योंकि क्लासेस स्मार्ट बोर्ड आ चुके हैं, तो आपको स्मार्ट बोर्ड को चलाना उनके बारे में नॉलेज भी जरूरी होनी चाहिए। तो इसके लिए जब सवाल बन का जवाब बनता है तो ये PRT के लिए हम क्या बनाते हैं देखिएगा। PRT के लिए ये चीज कहता है कि देखिए एक सेकेंड, ये वाला जवाब ये होगा जी।
Answer for the primary school PRTA. With the help of technology, we can make lesson more fun and interesting. With internet access in the classroom, student can dig deeper into any subject. Technology like a smart board and PowerPoint presentation can be used for making lesson more effective. However, it is important for the teacher to be aware of the negative influence of the internet and protect the student from the influence. जी देखिएगा, अगर आप इंटरनेट और वो चीज़, क्योंकि आप बोल देंगे कि हाँ इंटरनेट, जैसे बड़े कॉलेजेस में आपने देखा होगा, मतलब हम डीयू से पढ़े तो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने भी ये कि आपकी कुछ साइट है वो जो टेक्नोलॉजी होता था, लेकिन बाकी को क्या कर देते थे, क्लोज कर देते थे, मतलब ओपन ही नहीं होती। तो आपको इन चीज़ों को भी ध्यान रखना है कि बच्चे के पास इंटरनेट का निगेटिव इंपैक्ट भी ना जाए। लेकिन जो है इसको मैं एक बार फिर समझा देता हूं कि आप टेक्नोलॉजी की हेल्प से लेसन प्लान को क्या बने, इंटरेस्टिंग और मोर फन के साथ बना देंगे, इंटरनेट एक्सेस को क्लासरूम में डीपर सब्जेक्ट के साथ जोड़ देंगे, और टेक्नोलॉजी में जो हमने बताया कि आप किसका यूज करते सकते हैं, स्मार्ट बोर्ड का, और जैसे PowerPoint presentation is a simple and the easy method to मतलब इंक्लूड इन दैट क्लासरूम, तो आप उसे भी क्या कर सकते हैं यूज। और ये आप हमेशा याद रखिएगा कि उसका बच्चे पे कोई निगेटिव इंपैक्ट ना जाए। अब यही सवाल अगर आ जाता है और ये सवाल पूछ लिया जाता है किस लेवल पे जाके, पीजीटी लेवल पर जाकर, तो इस पीजीटी लेवल पे आप जब इस सवाल का जवाब क्या देंगे, तो देख लेते हैं क्या है ये। देखिएगा, ये कहते हैं I have use technology very effectively in my classroom. For example, while teaching India's freedom struggle, I show my student a documentary film on YouTube. This gave them a deeper understanding on the struggle and also help learn important name and date. होता क्या है कि देखिएगा, जैसे ना आज हम ऑफलाइन भी क्लासेस देते हैं, लेकिन ऑनलाइन क्लासेस का ये कि आप उससे ना थोड़ा टाइम भी बचा लेते हैं और बच्चे के सामने कुछ चीजें दिखा, जैसे क्वेश्चंस को देखने के बाद आप ज्यादा जल्दी याद कर पाते हैं, ना कि क्वेश्चंस को सुनने मतलब लिखने या पढ़ने से ज्यादा। तो सुनना और देखना हमेशा क्या होता है बेहतर। तो पीजीटी लेवल पे यही कि मैं ये टेक्नोलॉजी का यूज बड़ी इफेक्टिवली कर रहा हूँ अपने क्लास में, और मेरे को कुछ भी पढ़ाना होगा इंटीग्रल तो मैं किसका मदद ले सकता हूँ, यूट्यूब पे जो छोटी छोटी डॉक्यूमेंट्री फिल्म अवेलेबल है और उसके अंडरस्टैंडिंग के साथ में स्ट्रगल और दूसरी चीजों को बच्चों को क्या इंपॉर्टेंट को इंपॉर्टेंट डेट जो होंगे वो जल्दी क्या है याद करा सकता हूँ। क्लियर है जी। चलिएगा, इसके बाद नया सवाल बढ़ेगा, तो नया सवाल जो आता है वो है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। सवाल नंबर सिक्स के साथ अगर आप जाएंगे तो सवाल नंबर सिक्स आपके सामने लेके आता है क्या, ये how do you handle classroom discipline. एक बहुत बड़ा सा जवाब कि छोटे बच्चे भी शरारत करते हैं, बड़े भी शरारत करते हैं, डिसिप्लिन करे तो यूट्यूब पे भी शरारत होती है, नॉर्मल हर जगह शरारत है, ठीक है, बच्चे का नेचर है उसमें रहता है, लेकिन डिसिप्लिन रखना इसका मतलब बच्चे की आप वो हंसी मजाक को मत छीनिएगा, लेकिन उसकी शरारत को भी आपको क्या करना है, संभालना है। तो how do you handle classroom discipline एक नॉर्मल सा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और पूछा भी गया है। तो इसके लिए क्योंकि discipline is an indispensable part of positive and effective classroom environment. With the question, the interviewer want to know how you, uh, how you view discipline and what method you use to maintain order in your classroom. तो वो ये जानना चाहता है कि आप कैसे मेंटेन कर पाएंगे, तो भाई ये तो जरूरी है। तो अगर इस सवाल का जवाब मैं लेके चलूँ तो पीआरटी के उस पर, तो पीआरटी के उस पर सामने आपके सामने स्क्रीन पे कुछ लिखा होगा, तो एक बार देख लेते हैं क्या लिखा है। During my initial interaction with student I clearly state the ground rules that they are expected to follow.
And also share the disciplinary action that will be enforced if the rules are not followed. Once these rules have been discussed and agreed upon with the student, it helps them develop a sense of responsibility and accountability. मतलब जब आप बच्चों से इनिशियल इंटरेक्ट करेंगे तो आप क्लियरली अपने क्लास के और ग्राउंड रूल्स है ना बच्चों के सामने क्या है बता देंगे, फॉलो करना, शेयर कर देंगे उसके बाद, और करेंगे ये रूल क्या हो फॉलो हो, मतलब ऐसा ना। और जब ये रूल आ जाएँगे डिस्कस कर लेंगे तो सब स्टूडेंट के साथ आप वो क्या कर रहे हैं उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी और उनके अकाउंटेबिलिटी के बारे में क्या है कि सबको ये ये वाला काम संभालना। जैसे डिसिप्लिन बनाने के लिए आप क्लास में मॉनिटर बना देते हैं एक बच्चे को इस पार्ट का इसका, तो उससे भी मेंटेन कर लेते हैं, तो प्राइमरी क्लास में आंसर क्या हो सकता है ये। लेकिन अगर यही सवाल आपके सामने चला जाता है किस पे आंसर फॉर TGT PGT के लिए, तो I think showing anger inside the classroom has a negative. ये तो बात तय है कि आप एंगर नहीं दिखा सकते। The trick for me is to be firm with the student but never show anger. For student with chronic discipline issues I prefer to keep them involved in a many classroom activities so that their energy is enhanced in a positive way. I also reach out to, to the parent to see if they can help with their child's behavior issue. बिल्कुल कि आप अपने जो भाई इशू हैं तो थोड़ा सा आपको शायद ये दिख नहीं रहा होगा, तो मैं इसको आपको दिखा देता हूँ, एक सेकंड रुकिएगा जी, शायद आपको अब दिखा हो ये थोड़ा सा जी, अब आपको दिखा होगा। तो help their child and behaviour issues, तो यही कि भाई आप अपना गुस्सा तो दिखाएँगे नहीं और बच्चों के साथ मतलब कुछ जरूरत अगर लगती है तो उन्हें किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व कर देंगे, और एक्टिविटी में इन्वॉल्व करने के बाद आप क्या कर सकते हैं कि कुछ ज़्यादा ही इशू हो तो आप उनके पेरेंट्स के साथ भी और उनसे भी बात कर सकते हैं इस बारे में कि चाइल्ड के बिहेवियर उसके इश्यूज क्या क्या है। चलेगा, इसी सवाल का एक और सवाल का जवाब बन सकता है, वो भी आप देख सकते हैं। I think that the discipline is a backbone of an effective classroom environment and for maintaining discipline a teacher needs to be observant and firm. A teacher must observe the nature and behavior of each student, especially the one who has serious discipline issues, and then use method and technique to develop a sense of routine and discipline with them. तो यही है कि आप बैकबोन एनवायरनमेंट, क्योंकि अगर क्लास का एनवायरनमेंट और डिसिप्लिन ही खराब हो जाएगा तो इसका मतलब फिर आपको पढ़ाने में बड़े क्या जाएँगे इशू, वो दैट इज अ बड़ा पार्ट हो जाएगा उस क्लास को, मतलब आपके टीचिंग मेथड्स करिकुलम आपने कितना भी तैयार किया हो वो अच्छे से बच्चों के पास पहुँच ही नहीं पाएगा। तो ये वाले दो जवाब थे TGT PGT के डिसिप्लिन को मेंटेन बनाए रखने के लिए। इसके बाद अगर आप करते हैं बात तो हमारे सामने एक सवाल आता है जो है क्वेश्चन नंबर 7 आज का, और जिसने हमसे सवाल पूछा है ये, if a student in your class has a serious behaviour problem how will you manage it. अब ये कि सीरियस बिहेवियर मैनेजमेंट की प्रॉब्लम है तो आप उसे कैसे मैनेज करेंगे। तो देखिए TGT PGT या दोनों PRT में तो सब में ही ना हो सकता है कि बच्चे क्या बिहेवियर को लेके कैसे कैसे कर रहे हैं, क्या क्या दिक्कतें आती हैं, तो उन सवालों का जवाब देख लेते हैं।
जी, तो इस सवाल का जवाब जो बनता है हमारी तरफ से वो चाहे वो तीनों लेवल पर सेम ही कि very often misbehaviour is nothing more than a call for help and underneath those behaviour issues is a serious problem that need to be addresses. To deal with this I would talk to the child separately and see if there is an issue to be resolved. Some kid create disruption only to seek attention. For such kid I would ensure that they get their fair share of attention. कि देखिएगा जब अगर बिहेवियर वाली प्रॉब्लम आएगी तो इसका मतलब आप ना कुछ बच्चे होते हैं जो ना जैसे आ, कि आप उनसे अगर सेपरेटली मिल लेंगे तो उनके साथ करेंगे तो वो शायद सोच लें, क्योंकि बच्चा ना सबसे ज़्यादा बात भी टीचर की ही मानता है। मतलब अगर आप उसे समझाएँगे तो होगा, तो आपके सामने होगा कि आपके बच्चे को डील कैसे करना है, तो आप उसके बिहेवियर के साथ उसे अलग से बुला के वो सारी चीज़ें क्या है देख सकते हैं, ताकि वो ईजिली क्लास को डिस्टर्ब भी ना करे और सारी चीज़ें। और याद रखिएगा जब भी आप बिहेवियर मैनेजमेंट के साथ बच्चे के साथ मिलते हैं तो प्लीज़ वो चीज़ पोलाइटली रखिएगा, उसे गुस्से के साथ मत रखिएगा। क्लियर है? एंगर तो होना ही नहीं है। नेक्स्ट जो सवाल हमारे सामने आता है हमारा वो है क्वेश्चन नंबर क्या है 8। सवाल आता है what is your approach towards interaction with parents, कि भाई अब आप पेरेंट्स के साथ इंटरेक्ट कैसे करेंगे और उसके साथ आपकी अप्रोच क्या रहेगी, तो वो देख लेते हैं वो क्या है। इसका आंसर पीआरटी के लिए जो जाता है, I believe that parents and teacher are a part of the same team that help in making a student learning process comprehensive and effective. I provide my content information to all the parents so that they can inquire about their child progress. For student who are struggling with the curriculum, I make sure to inform the parents about his her learning issues and keep them updated about their process. यही बात है ना, क्योंकि हमने कहा कि हम पेरेंट्स के साथ कैसे भाई इंटरेक्ट करेंगे, तो सीधा यही कि मैं बिलीव भाई दोनों ही जरूरी हैं। पेरेंट्स अगर टीचर स्कूल में संभालेगा तो पेरेंट्स घर जाके भी संभालेंगे, और दोनों एक तरह टीम से काम करते हैं जो बच्चे की प्रोग्रेस में हमेशा क्या रहते हैं, शामिल रहते हैं, शामिल रहते हैं। तो I provide मेरी जो भी इन्फॉर्मेशन होंगी कंटेंट की, हम अपने उनके पेरेंट्स के साथ क्या है उनसे मतलब इंक्वायर कर सकता हूँ, उनके साथ शेयर कर सकता हूँ और बच्चे की जो प्रोग्रेस है उसके बारे में भी बता सकता हूँ। और जो स्टूडेंट हु आर स्ट्रगलिंग, जो अपने करिकुलम के साथ जिनको पढ़ने में थोड़ी बहुत दिक्कतें हो रही हैं, तो मैं उनके पेरेंट्स को उनके बारे में क्या कर सकता हूँ, इन्फॉर्म, और उससे रिलेटेड उनसे कुछ इश्यूज या उनसे लर्निंग कुछ पूछ सकता हूँ, जिससे पेरेंट्स भी अपने बच्चे को लेकर हमेशा क्या रहें अपडेटेड। क्योंकि अगर वो अपडेटेड नहीं रहे और बच्चे का स्कोर गए तो ये याद रखिएगा बाद में टीचर को बोलेंगे कि आपने पढ़ाया क्या था, तो इसका मतलब उस चीज़ से भी करते टाइम आप बच्चे को। लेकिन यही सवाल अगर आपके सामने आ जाता है टीजीटी और PGT लेवल पर, तो सवाल का जवाब यह है, I think that parents in involvement is essential for a student's success. I make it a point to interact with all the parents in person during the parents-teacher meeting, and if needed, I also reach out the parents over the phone or email. Especially, I keep the parents informed about homework assignment and other projects that are going in a class, and also communicate with them frequently about the child performance. इसका मतलब मैं ये सोचता हूँ या बताता हूँ कि अपने पेरेंट्स को क्या कर लेते हैं, उनको इन्वॉल्व करके कि वो भी ज़रूरी है बच्चे की सक्सेस में, तो मैं उनके इंटरेक्ट करने के लिए पेरेंट्स को personal during teacher पीटीए मीटिंग्स में, पेरेंट टीचर मीटिंग में मिल सकता हूँ, जो ज़रूरत है वो उनको बता सकते हैं, उन्हें ईमेल कर सकते हैं। और स्पेशली ये तो कि जो उन्हें होमवर्क असाइनमेंट अदर प्रोजेक्ट है उसमें बच्चा कितना काम कर रहा है और कम्युनिकेट कर सकते हैं frequently about the child performance कि बच्चे ने कितना परफॉर्मेंस में डेवलप किया। ये था सवाल नंबर आठ का जवाब। उसके बाद हमारे सामने जो क्वेश्चन आता है वो है क्वेश्चन नंबर आपका क्या है, नाइन। अब ये सवाल नंबर नाइन है, how would you deal with angry parents. अब अगर मम्मी पापा ही नाराज हो गए बच्चे के, तो और वो आए हैं लड़ते झगड़ते कि आज तो तुमने मेरे बच्चे को पढ़ाया नहीं है, तो आप उससे कैसे डील करेंगे। देखिए मैंने कहा ना टीचर का पहला काम है, ऐसा नहीं कि वो गुस्से में आ रहे हैं तो आप जाके गुस्से में रिप्लाई नहीं, हमें बिल्कुल पोलाइटली उस चीज़ को हैंडल करना है। और इस पोलाइटली हैंडल करने में तीनों चीज़ों के लिए मतलब तीनों लेवल पर जो जवाब जा सकता है वो ये, parents are bound to be sensitive when it comes to their children and predictably those their temper once in a while. To deal with this I first listen patiently to what the parents have to say and then talk him through the issues in a diplomatic and a logical manner. हाँ, कि पेरेंट्स जो हैं सेंसिटिवली बच्चे से क्या हैं जुड़े होंगे, तो इसका मतलब जब वो आएँगे तो आप प्रेडिक्टली जैसा उनका टेम्पर मतलब गुस्से में आप आराम से बात करिएगा और बात करने के बाद जो भी इशू है डिप्लोमेटिक एंड क्या है लॉजिकल मेथड, इसका मतलब जिस भी तरीके से आप बातों को घुमा के या रिप्रेजेंट करके मतलब उनका गुस्सा शांत करके और एक डिप्लोमेटिक के साथ साथ क्या है लॉजिकल, ऐसा नहीं कि इलॉजिकल बात करके आप उनके गुस्से के साथ करेंगे। तो ये जो था ये सवाल नंबर क्या था आठ। एक नेक्स्ट सवाल और देख लेते हैं, that is question number nine. जो क्वेश्चन नंबर नाइन था, सॉरी हमने क्वेश्चन नंबर नाइन ही किया, अब हमारे पास जो क्वेश्चन आएगा क्या आएगा क्वेश्चन नंबर टेन। तो जो क्वेश्चन नंबर टेन है वो देख लेते क्या है, how do you evaluate student. एक बार हल्का सा रिकैप है जिसके बाद हम नेक्स्ट पढ़ेंगे, तो ऐसा कोई क्वेश्चन मिस ना हुआ तो देख लीजिएगा। हमने सबसे पहले जो जिक्र किया है वो किसका किया है, एक्सप्लेन योर टीचिंग, ये हमने जिक्र कर लिया। पर्सनैलिटी वाला भी जिक्र कर लिया, प्रिपेयर क्लासरूम भी जिक्र किया हमने, how do you prepare lesson plan ये भी डिस्कस कर लिया, how will you integrate the lesson ये भी डिस्कस कर लिया, how do you handle classroom discipline बिल्कुल, if a student in your class ये भी हमने डिस्कस कर लिया, what is your approach toward interact with ये भी डील कर लिया, और how would you deal with angry parents ये भी क्या कर लिया डील। तो इसका मतलब अब हम जाते हैं अपने कौन से क्वेश्चन के साथ, क्वेश्चन नंबर टेन के साथ, और जो क्वेश्चन नंबर टेन है वो क्या है जरा देख लेते हैं जी। तो आपके सामने सवाल आया था ये, how do you evaluate student, मतलब आप बच्चों का मूल्यांकन कैसे करेंगे। नॉर्मल सा सवाल है जो पूछ लिया जाता है कि आप मूल्यांकन, तो नॉर्मली बच्चा बोल देता है कि हम उसका फॉर्मेटिव और सम्मेटिव असेसमेंट करके देखेंगे वो चीज़ें, वो भी ठीक है, लेकिन कुछ और तरीके से भी इनके सवालों के जवाब बन सकते हैं, और जो सवालों का जवाब बन सकता है उसमें देखते हैं हमारे लिए जो सवाल का जवाब बनता है वो पीआरटी लेवल पर क्या है। I think that a system of evaluating student must be modified, it should be able to contribute to the holistic development of student apart from the standardized assessment technique like exam, oral test, etc.
I also use informal method of assessment in my class. The student also get assessed for the participation and involvement in a group activities, recitation, quiz, it is. I also grade student based on discipline and initially submission on instrument. जैसे कि आप जानते हैं कि KVS में तो देखिए बैक टू बेसिस पे, लेकिन पहले से जो सीसी आया था तो सीसी में जहाँ कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन का मतलब ही है कि कॉम्प्रिहेंसिव लाइक कि जब आपका स्कॉलास्टिक एंड को स्कॉलास्टिक दोनों चीज़ों को लेके आप बात करते हैं तो वो ये होगा। तो इसके साथ साथ इसका मतलब मैं पढ़ाई से रिलेटेड जो होगा कि मेरे को लगता है इवेल्युएट करने के लिए क्या है, उनका होलिस्टिक डेवलपमेंट जो है उसमें अपार्ट स्टैंडर्ड टेस्ट के अलावा मैं उसके क्या ओरल टेस्ट भी ले सकता हूँ, उससे भी पता कर सकता हूँ। इसके अलावा मैं इनफॉर्मल मेथड असेसमेंट में बच्चों को किसी क्विज में पार्टिसिपेट करा के, किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व करा के वहाँ से भी पता कर सकता हूँ, और उसके ग्रेड स्टूडेंट को उसी डिसिप्लिन और उसके सबमिशन ऑफ असाइनमेंट के बेस पर मैं क्या है कर सकता हूँ। इसका मतलब ये वाला भी एक लेवल क्या होगा, सही। उसके बाद जो सवाल का जवाब आता है वो आता है किसके लिए, टीजीटी और PGT के लिए। तो जब टीजीटी और PGT के लिए सवाल का जवाब आता है तो इस सवाल का जवाब टीजीटी और PGT कैसे आता है जरा देखिएगा। आपके सामने ये थोड़ा सा कट जा रहा है बच्चे, मैं एक बार दिखा देता हूं इसको, रुकिएगा फिर जरा, ये थोड़ा सा जी, यहाँ पे टीजीटी PGT के लिए जो सवाल का जवाब बनता है वो क्या है, ध्यान से देखिएगा। I believe that each student has his her unique strength. An evaluation system must have the capability to identify these strength and nurture them. In my approach I try to identify student strength by counselling and observation and I evaluate the student on how much they have empowered, improved over a period of time. Apart from developing the unique strength of a student, I also ensure that other aspect of their education do not get neglected. अब इस सवाल का इसका मतलब यहां से जो सवाल का जवाब बनता है वो कैसे बनता है, चलिए का देख लेते हैं इसको भी जी। अगर मैं इस सवाल के जवाब को देखूं तो इसका मतलब भाई बिलीव तो ये है कि हर बच्चे में अपनी क्या होता है, यूनिक स्ट्रेंथ होती है और उसके इवैल्यूएशन सिस्टम के लिए कैपेबल आइडेंटिफाई आपको स्ट्रेंथ करना है, उसको नर्चर भी करना है। तो मेरी अप्रोच में मैं हर बच्चे की स्ट्रेंथ को क्या करता हूँ, काउंसलिंग करता हूँ, ऑब्जर्व करता हूँ और उसके दैन उसके क्या करेंगे, इवेल्युएट करेंगे और प्रूव करेंगे एक पीरियड ऑफ टाइम अपार्ट करेंगे डेवलपमेंट यूनिक स्ट्रेंथ हर जब बच्चे में अलग अलग है उसके बेस पर उसका इवेल्युएशन करेंगे। तो देखिएगा ये थे हमारे पहले दस सवाल जो आपके सामने आए हैं अभी ये। इसका मतलब यहां तक तो आपने जो किया दस सवालों का जवाब, बाकी अभी आपके सामने बने हैं कितने, आखिरी के साथ जो जरूरी सवाल हैं वो भी, तो उन सवालों को भी एक साथ देख लेते हैं। लेकिन ये वीडियो हम आपको दे रहे हैं दो हिस्सों में, दो हिस्सों का मतलब कि कंटिन्यू रहेगा लेकिन आपके पास ये दो हिस्सों में पहुंचेगी। तो देख लेते हैं, इसके बाद जब जाएंगे तो नेक्स्ट वीडियो के साथ क्या है, क्वेश्चन नंबर क्या देखेंगे इलेवन, और जो इलेवन पे आएगा थोड़ी देर में आते हैं आपके सामने फिर दोबारा से। तब तक के लिए बने रहिएगा Adhyayan Mantra के साथ, मिलेंगे थोड़ी देर में।